तो स्वागत है आपका एक बार फिर से। तो सब्जेक्ट चल रहा है हमारा इंस्ट्रूमेंटल मेथड ऑफ एनालिसिस और यूनिट नंबर थ्री चल रही है, जिसमें आज हम देखने वाले हैं chapter number two. Chapter number one जिसमें हमने पढ़ा था adsorption chromatography और इसके अलावा partition chromatography. तो दोनों जो लेक्चर हैं वो मैंने एक साथ कवर किए थे और छोटे छोटे टॉपिक है और काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो अगर आपने वो वाला लेक्चर नहीं देखा है तो उसे जाके देख लेना, सारी की सारी प्लेलिस्ट बनी हुई है तो आप जाके उसे देख सकते हैं। और आज हम देखने वाले हैं उसी का अगला लेक्चर, ठीक है, जिसे हम बोलते हैं चैप्टर नंबर टू, जिसका नाम है thin layer chromatography. तो ये हमारा बिल्कुल वैसा ही है जैसा आपने लास्ट जो लेक्चर आपने देखा था adsorption chromatography. तो हमारा जो thin layer chromatography है तो वो भी हमारा सेम adsorption chromatography के प्रिंसिपल पे ही बेसिस है, ठीक है। तो अगर आपने वो वाला लेक्चर नहीं देखा है तो जाकर उसे देख लेना, तो ये आपके बहुत आसान तरीके से समझ में आ जाएगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं और देखते हैं क्या होता है thin layer chromatography. Thin layer chromatography को समझने के लिए हम फिर से डायग्राम का सहारा लेंगे, जिससे क्या है आपके आसान तरीके से समझ में आ जाएगा। तो चलिए देखते हैं डायग्राम के थ्रू पहले से समझने की कोशिश करते हैं और फिर हम जो है थ्योरी पे आएंगे और थ्योरी से समझने की कोशिश करेंगे। तो जो thin layer chromatography है वो भी हमारी क्या है एडजॉर्प्शन के प्रिंसिपल पे काम करती है, ठीक है। तो मैं आपको बता चुका हूँ क्या होता है एडजॉर्प्शन, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, एक हम प्लेट लेते हैं, एक कांच की प्लेट होती है या फिर हम प्लास्टिक की भी यूज कर सकते हैं, तो अलग अलग टाइप की प्लेट आती है। तो इस तरह की एक चौकोर प्लेट हम लेते हैं। उसके बाद हम क्या करते हैं कि हमारा जो स्टेशनरी फेज होता है जिसमें हम क्या है सिलिका जेल का यूज करते हैं adsorption chromatography में, तो सेम हमको वही यहाँ पे लेना है। तो हमें एक कांच की प्लेट लेनी है इस तरह की चौकोर, और उसके ऊपर क्या करना है, हमें सिलिका जेल की एक लेयर बना देनी है, ठीक है। तो हम क्या करें, एक प्लेट लेंगे, इसके ऊपर हम सिलिका जेल को इस तरह से इसके पूरे के ऊपर हम क्या है एक कोटिंग कर देंगे, एक पतली सी हम लेयर बना देंगे। तो हमारी ये जो प्लेट है वो तैयार हो गई है और इसके ऊपर क्या है हमारा जो स्टेशनरी फेज है वो हमने अच्छे तरीके से इसके ऊपर एक कोटिंग बना दी है उसकी। अब हम क्या करेंगे, इस प्लेट को लेके एक इस तरह का हमारा एक चैम्बर होता है, इस तरह का हमारा एक बीकर टाइप का होता है, तो हम क्या करते हैं इस प्लेट को उठा के इसमें रख देते हैं। और साथ में हम क्या करते हैं कि जो प्लेट होती है हमारी, तो हम क्या करते हैं यहाँ पे क्या है जो सैंपल जिसका हमें एनालिसिस करना है, तो हम क्या है उसके छोटे छोटे जो है स्पॉट यहाँ पे रख देते हैं इस तरीके से। तो आप यहाँ पे देख रहे हैं मैंने यहाँ पे बनाए नहीं है, लेकिन आपको क्या है अभी इमेजिन करना है जस्ट, उसके बाद क्या है हम इसे समझने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले हमने एक प्लेट ली, उसके ऊपर हमने क्या है जो स्टेशनरी फेज होता है उसकी हमने कोटिंग कर दी इसके ऊपर, और फिर हमने क्या है यहाँ पे हमने जो सैंपल के छोटे छोटे स्पॉट या छोटे छोटे हमने उसके जो सैंपल के जो पार्टिकल्स हैं वो हमने यहाँ पे लगा दिए, ठीक है। तो अब हम कैसे इसका एनालिसिस करेंगे, तो हम क्या करेंगे एक TLC चैम्बर लेंगे, thin layer chromatography चैम्बर जिसे हम बोलते हैं। हम क्या करेंगे इस प्लेट को इसके अंदर इस तरह से हम क्या है वर्टिकली रख देंगे, यानी सिंपल हमने प्लेट इस तरह से जो तैयार की, प्रिपेयर की, उसके बाद हमने इसे इस तरीके से यहाँ पे रख दिया। अब हम क्या करेंगे कि हम इसमें मोबाइल फेज भरेंगे, ठीक है। तो जो हमारा चैम्बर है इसके अंदर हम क्या करेंगे, मोबाइल फेज जो हमारा लिक्विड सॉल्वेंट होता है उसको हम इसके अंदर फिल कर देंगे। तो हमें इसे पूरा फिल नहीं करना है, हमें थोड़ा सा बस इसे फिल करना है, इतना फिल करना है जहाँ पे हमने जो सैंपल के स्पॉट लगाए हैं ना, ये बिल्कुल उसके नीचे ही होना चाहिए, जस्ट उसके नीचे, ठीक है। तो जो हमने प्लेट यहाँ पे रखी है और यहाँ पे हमारे जो सैंपल के स्पॉट्स हैं तो उसके जस्ट नीचे तक हमारा जो सॉल्वेंट है मोबाइल फेज, तो वो यहाँ पे होना चाहिए। तो हम थोड़ा सा ही मोबाइल फेज इसमें लेंगे और उसके बाद हम प्लेट को इसमें रख देंगे इस तरीके से। तो जैसे ही मोबाइल फेज जो है वो हमारा इसके कॉन्टैक्ट में आएगा प्लेट के, तो उसका जो मूवमेंट है वो ऊपर की तरफ चलने लगेगा, ठीक है। तो जैसे मोबाइल फेज हमारा इसमें नीचे पड़ा है, जैसे ही हम इस प्लेट को इसके नीचे रखेंगे तो क्या होगा, हमारा जो मोबाइल फेज है वो इस तरह से इसके नीचे से होके और ऊपर की तरफ चलने लगेगा, ठीक है। तो आपको इस तरीके से इमेजिन करना है। और जैसे ही ऊपर की तरफ जाएगा तो यहाँ पे क्या हमारा सैंपल प्रेजेंट है, और जैसे ये सैंपल के जो कंपोनेंट है इनके साथ ये टकराएगा मोबाइल फेज, ठीक है, तो ये उनको भी अपने साथ लेके ऊपर जाने लगेगा। तो अगर इस सैंपल में अगर तीन अगर कंपोनेंट प्रेजेंट हुए तो ये किस तरह से काम होगा यहाँ पे कि जो हमारा मोबाइल फेज है वो क्या ऊपर की तरफ बढ़ेगा। तो यहाँ पे क्या होगा कि मान लीजिए जो एक्स वाले जो कंपोनेंट है तो उनकी जो एफिनिटी है एडजॉर्प्शन की वो बहुत ज़्यादा है, यानी चिपकने की क्षमता ज़्यादा है, तो वो क्या है काफ़ी स्लोली स्लोली मूव करेंगे क्योंकि उनके अंदर चिपकने की क्षमता ज़्यादा है, तो वो स्टेशनरी जो फेज है उसके साथ क्या है चिपकेंगे। अगर वो चिपकेंगे तो वो धीरे धीरे मूव करके ऊपर पहुँचेंगे। उसके बाद हमारे जो दूसरे तरह के जो कंपोनेंट होंगे वो क्या है थोड़ी सी उनकी जो एफिनिटी है वो कम होगी स्टेशनरी फेज के साथ, तो वो क्या है थोड़े जल्दी जल्दी क्या है इसके अंदर मूव करने लगेंगे, तो वो क्या है यहाँ पे पहुँच जाएंगे, ठीक है। और वो भी क्या है थोड़ा स्लोली मूव करेंगे क्योंकि उनके पास भी थोड़ी सी एफिनिटी है चिपकने की, ठीक है, स्टेशनरी फेज के साथ। और जो तीसरे हमारे जो कंपोनेंट अगर हैं, ठीक है, तो वो क्या करेंगे, जो मोबाइल फेज है उसके साथ क्या है वो अच्छे तरीके से मिक्स हो जाएंगे और उनकी जो एफिनिटी होगी स्टेशनरी फेज के साथ चिपकने की वो बिल्कुल कम होगी, तो वो क्या है सबसे पहले जो है ऊपर आ जाएंगे, ठीक है। तो जिनकी ज़्यादा एफिनिटी होगी चिपकने की तो वो तो क्या है काफ़ी स्लोली स्लोली इसमें मूव करेंगे, और जिनकी एफिनिटी थोड़ी सी आ, कम है उसके कंपेयर में तो वो क्या है थोड़े से और जल्दी मूव करेंगे, और जिनकी बिल्कुल ही कम है एफिनिटी तो वो क्या है काफ़ी जल्दी जो है मूव करेंगे। तो सिंपल सा फंडा हमारा बिल्कुल वैसा ही है यहाँ पे जो हमारा adsorption chromatography में था, तो आप उस वीडियो लेक्चर को जरूर देख लेना ताकि आपका जो कॉन्सेप्ट है वो बिल्कुल क्लियर हो जाए। तो यहाँ पे हम जो एक ही चीज़ देख रहे हैं कि जो पार्टिकल जो यहाँ पे दिए हैं, यानी सैंपल में अगर तीन तरह के अगर कंपोनेंट प्रेजेंट है, फॉर एग्जांपल हम इसे सपोज कर रहे हैं, तो अगर इसमें तीन तरह के कंपोनेंट प्रेजेंट है तो तीनों तरह के जो कंपोनेंट है उनकी जो एफिनिटी है वो अलग अलग होगी, यानी चिपकने की जो क्षमता होगी स्टेशनरी फेज के साथ, यानी जो सिलिका जेल के जो मॉलिक्यूल्स हैं उनके साथ चिपकने की क्षमता अगर सबसे ज़्यादा होगी तो वो क्या काफ़ी स्लोली मूव करेंगे, और जिनकी थोड़ी सी कम होगी तो वो थोड़े से और जल्दी मूव करेंगे, और जिनकी बिल्कुल ही कम होगी तो वो क्या है सबसे पहले जो है ऊपर पहुंच जाएंगे। तो इससे क्या है हमें पता चल जाएगा कि इसमें तीन तरह के कंपोनेंट प्रेजेंट है।
तो बिल्कुल आप यहाँ पे देख रहे हैं ऐसे जो दूसरा हमारा डायग्राम है, तो इसमें हमने क्या इस प्लेट को रख दिया, तो जैसे ही हमारा जो मोबाइल फेज है जैसे ही वो ऊपर आया, जैसे वो ऊपर चलने लगा, तो इसमें क्या है तीन तरह के कंपोनेंट प्रेजेंट थे। तो सबसे पहले वाले क्या है जिनकी एफिनिटी सबसे ज़्यादा थी चिपकने की, तो वो क्या काफ़ी स्लोली मूव किए और वो यहीं पे रह गए। उसके बाद जो मोबाइल फेज है वो और ऊपर जाने लगा, तो इस तो सेम हमारा जो सैंपल है इसी में क्या है जो दूसरे तरह के जो मॉलिक्यूल थे तो उनकी एफिनिटी थोड़ी सी कम थी चिपकने की, तो वो थोड़े और ऊपर पहुँच गए, और जिनकी एफिनिटी बिल्कुल कम थी तो वो थोड़े से और ज़्यादा ऊपर पहुंच गए, ठीक है। तो जिनकी एफिनिटी कम होती है वो सबसे पहले जो कंपोनेंट है वो क्या है सबसे ऊपर पहुंच जाएंगे, और जिनकी थोड़ी सी कम है तो वो क्या है मीडियम में रहेंगे, और जिनकी बहुत ही ज़्यादा एफिनिटी है चिपकने की तो वो क्या है सबसे नीचे रहेंगे, ठीक है। तो इससे क्या है जो तीन तरह के जो कंपोनेंट है वो सेपरेट हो गए हमारे, ठीक है, by the principle of adsorption, ठीक है। तो हमारा जो एडजॉर्प्शन का जो प्रिंसिपल है सेम हमारा यहीं पे काम कर रहा है। तो यहाँ पे हमने प्लेट ली थी और जो हमने adsorption chromatography पढ़ी थी तो उसमें भी हमने क्या है सेम सिलिका का यूज किया था और उसमें भी हमारा सेम प्रोसीजर हो रहा था, लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा अलग है। यहाँ पे हमने प्लेट ली है जिसके ऊपर क्या है हमने स्टेशनरी फेज का हमने लेप किया है, उसके ऊपर हमने कोटिंग बनाई है, फिर हमने सैंपल को इस तरीके से उस पर स्पॉट कर दिया है और फिर मोबाइल फेज क्या है इसमें नीचे से क्या है ऊपर की तरफ जाएगा। तो जो हमारा सैंपल है तो उसके अंदर जो कंपोनेंट है तो उनकी जैसी एफिनिटी होगी उसके हिसाब से क्या है उनका मूवमेंट होगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपने इतना समझ लिया। और सेम हम यहाँ पे देख सकते हैं जब हम इस प्लेट को बाहर निकालेंगे तो इस तरीके से हमें क्या है जो सैंपल के जो कंपोनेंट है वो हमें दिखाई देंगे। तो ये हमारी बेस लाइन होगी और ये हमारा सॉल्वेंट फ्रंट हो गया, यानी सॉल्वेंट या जो हमारा जो मोबाइल फेज है वो यहाँ से यहाँ तक पहुँचा, लेकिन इसके साथ जो कंपोनेंट थे सैंपल के अंदर तो उनकी जो दूरी है वो अलग अलग है, ठीक है। तो जिनकी ज़्यादा एफिनिटी थी तो वो बिल्कुल नीचे ही रह गई, और जिनकी थोड़ी कम एफिनिटी थी चिपकने की एडजॉर्प्शन की तो वो थोड़े से मीडियम में आ गए, और जिनकी बिल्कुल ही कम थी तो वो सबसे ऊपर पहुँच गए। तो इस तरीके से क्या है जो तीन तरह के जो कंपोनेंट थे वो हमारे सेपरेट हो गए, और हम इसमें साफ साफ देख सकते हैं कि जितने भी हमारे कंपोनेंट प्रेजेंट होते हैं सैंपल में तो उनके जो कलर होते हैं वो भी अलग अलग होते हैं। तो ये हमारे एक तरह के कंपोनेंट हो गए, ये हमारे दूसरे तरह के कंपोनेंट हो गए, और ये हमारे तीसरे तरह के कंपोनेंट हो गए। तो बेसिकली बस हमारा यही था इसका सेपरेशन का मेथड। तो आपने डायग्राम से समझ लिया, अब हम इसको थ्योरी के हिसाब से समझते हैं। तो जो हमारी Thin Layer Chromatography होती है तो एक तरह की वो टेक्निक होती है, सेपरेशन टेक्निक होती है, जिसमें क्या हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं, बहुत जल्दी से हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं ड्रग्स को और जो हमारे फॉर्मुलेशंस होते हैं उनको, ठीक है। तो एक तरह की टेक्निक होती है हमारी Thin Layer Chromatography, जिसमें ड्रग्स और जो फॉर्मुलेशंस रहते हैं तो इनको क्या है बहुत जल्दी तरीके से आइडेंटिफाई किया जा सकता है। नेक्स्ट हम बात करें कि इसे डेवलप किसने किया था। ये जो हमारा प्रोसीजर है पूरा Thin Layer Chromatography का, तो इसे डेवलप किया था इजमेलोव और हमारे एक थे स्क्रैबर, ठीक है। तो ये हमारे दो साइंटिस्ट थे जिन्होंने इस जो मेथड को डेवलप किया था। और ये जो प्रोसीजर है, ठीक है, ये जो हमारा एनालिटिकल जो प्रोसीजर है adsorption chromatography के प्रिंसिपल पे काम करता है, और सबसे पहले इसे इंट्रोड्यूस किया था हमारे स्टाहल ने, ठीक है। तो स्टाहल ने इसे इंट्रोड्यूस किया था और बाकी ये जो दो साइंटिस्ट थे इन्होंने क्या इसे डेवलप किया था पूरे तरीके से। और नेक्स्ट हम बात करते हैं कि ये जो हमारी Thin Layer Chromatography होती है ये हमारे adsorption chromatography के प्रिंसिपल पे ही काम करती है। सेम दोनों का प्रोसीजर होता है, सेम मेथड रहता है एनालिसिस का।
प्रिंसिपल की अगर हम बात करें तो सबसे पहले तो ये हमारा जो सेपरेशन का जो तरीका होता है इसमें वो एडजॉर्प्शन के बेसिस पे होता है। बेसिकली हम क्या करते हैं, इसमें एक प्लेट लेते हैं, हम कांच की प्लेट लेते हैं, प्लास्टिक की भी लेते हैं, ठीक है। और इसमें हम क्या करते हैं, और इसके ऊपर हम क्या करते हैं कि एक एडजॉर्बेंट की, यानी जो हमारा स्टेशनरी फेज है उसकी हम एक thin layer बना देते हैं उसके ऊपर, और फिर हम क्या करते हैं जो सैंपल होता है उसको हम स्पॉट कर देते हैं उस प्लेट के ऊपर। और उसके बाद क्या होता है कि जो हमारा कैपिलरी एक्शन रहता है, यानी इसमें क्या होता है कि जो हमारा स्टेशनरी फेज होता है तो उसके जो मॉलिक्यूल्स होते हैं उनके बीच में छोटे छोटे गैप्स होते हैं जो कैपिलरी की तरह काम करते हैं। तो जब क्या है, जब मोबाइल फेज के अंदर जब हम उस प्लेट को रखते हैं तो जो मोबाइल फेज होता है हमारा वो क्या है नीचे से ऊपर की तरफ जाने लगता है। और इसमें क्या एक तरह का कैपिलरी एक्शन होता है, यानी उसमें बिल्कुल छोटे छोटे बारीक बारीक उसमें होल्स होते हैं जो हमारा जो हमारा स्टेशनरी फेज रहता है, और उसके अंदर से जो मोबाइल फेज है वो निकलना शुरू हो जाता है और ऊपर की तरफ जाने लगता है। तो बेसिकली इसमें एक कैपिलरी एक्शन की तरह ये काम करता है और हमारा मोबाइल फेज क्या है वो क्या है ऊपर जाने लगता है, यानी TLC जो प्लेट रहती है उसके ऊपर क्या है जाने लगता है। और इसके अलावा जो सैंपल होता है हमारा और उसमें जो भी कंपोनेंट प्रेजेंट है, जितने भी तरह के कंपोनेंट प्रेजेंट है, उनकी जो एफिनिटी है एडजॉर्प्शन की, तो वो अगर कम हुई तो वो क्या है काफ़ी तेज़ी से ऊपर की तरफ जाएंगे। और जो हमारे जो कंपोनेंट है जिनकी एफिनिटी ज़्यादा है एडजॉर्प्शन की, चिपकने की ज़्यादा एफिनिटी है उनकी, तो वो क्या है काफ़ी स्लोली क्या है ऊपर की तरफ मूव करेंगे, ठीक है। तो इससे क्या है सेपरेशन हो जाएगा एक तरह से कि जो स्लोली मूव करेंगे वो नीचे ही रह जाएंगे और जो ज़्यादा तेज़ी से मूव करेंगे वो जल्दी ऊपर पहुँच जाएंगे। तो हम क्या है डिटेक्ट कर पाएंगे कितने तरह के कंपोनेंट इसके अंदर प्रेजेंट हैं। अब हम बात करते हैं मेथोडोलॉजी ऑफ TLC की, कि किस तरीके से ये काम करता है, कि क्या इसकी वर्किंग रहती है। तो सबसे पहला स्टेप हमारा वही रहेगा कि इसमें हम क्या करेंगे, सबसे पहले सिलेक्शन ऑफ स्टेशनरी फेज। तो सबसे पहले हम स्टेशनरी फेज का सिलेक्शन करेंगे वो कैसा होना चाहिए। तो जो हमारा स्टेशनरी फेज रहता है उसे हम एडजॉर्बेंट भी बोलते हैं। तो जो हमारा स्टेशनरी फेज रहता है तो वो क्या काफ़ी अच्छा होना चाहिए, और उसमें हम जो सैंपल जो उसके ऊपर प्लेस कर रहे हैं स्टेशनरी फेज के ऊपर, तो जो हमारा स्टेशनरी फेज है तो वो उसका क्या है एक अच्छा सेपरेशन वो जो है प्रोवाइड करा पाए, ठीक है। यानी क्या है जो हम सैंपल उसके ऊपर प्लेस करेंगे तो वो अच्छे तरीके से उसको सेपरेट कर पाए, तो ऐसा हमारा स्टेशनरी फेज होना चाहिए। और इसके अलावा जो हम सिलेक्शन करेंगे स्टेशनरी फेज का, तो वो क्या है on the basis of chemical composition, कि जो हमारा स्टेशनरी फेज है तो उसका जो केमिकल कंपोजिशन है वो कैसा है, ठीक है, उसके अंदर कितना कंपोजिशन है केमिकल्स का, तो उसके हिसाब से ही हम क्या है जो स्टेशनरी फेज है उसका हम सिलेक्शन करेंगे। और अगर हम चाहते हैं कि सेपरेशन जो काफ़ी अच्छे तरीके से हो, तो जो हम स्टेशनरी फेज ले रहे हैं तो उसका जो पार्टिकल साइज होना चाहिए वो दो से लेकर दस माइक्रोमीटर तक होना चाहिए। तो इतना साइज अगर होगा हमारा स्टेशनरी फेज के मॉलिक्यूल्स का, तो जो सेपरेशन है वो काफ़ी अच्छे तरीके से हो पाएगा। तो यहाँ पे हम कुछ एग्जांपल्स देख लेते हैं स्टेशनरी फेज के। इसके अलावा हम देख लेंगे कि वो किस तरह का उनका सेपरेशन का जो मैकेनिज्म रहता है किस तरीके का रहता है, और इसके अलावा उनका यूज कहाँ पे होता है। तो सबसे पहला हमारा स्टेशनरी फेज आता है सिलिका जेल, ठीक है। तो काफ़ी ज़्यादा हम यूज करते हैं सिलिका जेल का। तो ये जो दो तरीके से काम करता है, एक तो हमारा adsorption chromatography रहता है उसमें भी काम करता है, और जो partition chromatography रहता है उसमें भी काम करता है।
इसका जो यूज रहता है कि हम किस तरीके की चीज़ों को हम सेपरेट कर सकते हैं, तो जनरली हम जो सभी टाइप के जो सैंपल रहते हैं सबको हम जो है इससे सेपरेट कर सकते हैं। दूसरा हमारा मॉडिफाइड सिलिका जेल रहता है, तो ये भी हमारा एडजॉर्प्शन और पार्टीशन के मैकेनिज्म पे ही काम करता है और इससे भी हम क्या है सभी तरह के सैंपल्स को सेपरेट कर सकते हैं। नेक्स्ट आता है हमारा एल्यूमिना, तो ये भी हमारा एडजॉर्प्शन और पार्टीशन के प्रिंसिपल पे काम करता है और इससे भी हम क्या है सभी तरह के सैंपल्स को सेपरेट कर सकते हैं। और नेक्स्ट आता है हमारा सबसे लास्ट वो हमारा सेलुलोज पाउडर। तो ये क्या हमारे पार्टीशन के जो प्रिंसिपल रहता है उस पर काम करता है, एडजॉर्प्शन पे काम नहीं करता है। इससे हम क्या सेपरेट कर सकते हैं अमीनो एसिड्स को, न्यूक्लियोटाइड्स को और जो फूड फूड डाइज रहते हैं तो उनको भी हम सेपरेट कर सकते हैं। तो हमारे चार तरह के मैंने आपको बता दिए, इसके अलावा भी काफ़ी टाइप के रहते हैं, लेकिन आपके लिए काफ़ी सफिशिएंट है, एग्जाम में पूछा जाता है तो आपको यही चार लिखने हैं। और नेक्स्ट हम बात करते हैं कि जो हमारा स्टेशनरी फेज रहता है, जो एड्जॉर्बेंट रहता है, तो हम क्या करेंगे, एक प्लेट लेंगे जो हमारी ग्लास की हो सकती है, प्लास्टिक की हो सकती है, एल्यूमिनियम की भी हो सकती है, ठीक है। तो हम क्या एक प्लेट लेंगे, एक थिन सीट लेंगे, हम प्लेट लेंगे जैसे हम प्लेट बोल रहे हैं, उसके ऊपर हम क्या करेंगे कि जो स्टेशनरी फेज जो एड्जॉर्बेंट है उसकी हम एक पतली से उसके ऊपर लेयर बना देंगे, यानी उसके ऊपर एक कोटिंग कर देंगे। और जो हमारी कोटिंग की जो थिकनेस होगी वो हमारी होगी लगभग, तो वो होगी हमारी लगभग 0.25 mm तक, ठीक है। तो इतनी मोटी क्या है हम उसके ऊपर एक परत बना देंगे उस प्लेट के ऊपर। और फिर हम क्या करेंगे, उसके ऊपर क्या सैंपल्स को जो प्लेस कर देंगे। तो सबसे हमने तो सबसे पहले हमने इस तरह की एक प्लेट ली, इसके ऊपर हम क्या हमने क्या है जो आपको ग्रीन ग्रीन दिख रहा है, हमने इस तरह की उसके ऊपर एक कोटिंग कर दी स्टेशनरी फेज की, और फिर जो सैंपल है हमने उसके ऊपर प्लेस कर दिए, ठीक है। उसके बाद हमने क्या है एक मोबाइल फेज लिया, थोड़ा सा हमने बीकर के अंदर डाला और उसके अंदर ये प्लेट रख दी, ठीक है। तो हमारी जो प्रोसेस है कुछ इस तरीके से स्टार्ट होगी। और इसके बाद क्या होगा कि जो मोबाइल फेज है वो नीचे से ऊपर की तरफ क्या है जो है रन करना शुरू कर देगा, ठीक है। और इसके अलावा जो हमारे जो पार्टिकल्स होंगे, जो हमारे कंपोनेंट्स होंगे, जो वो क्या है ऊपर की तरफ मूव करेंगे, तो जिनकी ज़्यादा एफिनिटी होगी वो काफ़ी स्लोली मूव करेंगे, जिनकी थोड़ी सी कम एफिनिटी होगी चिपकने की तो वो क्या है थोड़े तेज़ी से जो है ऊपर की तरफ मूव करेंगे। तो हम क्या करेंगे, एक आर एफ वैल्यू होती है, उससे हम क्या करते हैं कि कैलकुलेट करते हैं कि कौन सा पार्टिकल कितना ऊपर तक गया, ठीक है, उसका मूवमेंट कितना ज़्यादा हुआ, तो उसको क्या है हम आर एफ वैल्यू बोलते हैं। और उससे जो सॉल्यूट का जो डिस्टेंस रहता है उसने कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया है, तो उसको हम जो कैलकुलेट करते हैं और उसी को हम आर एफ वैल्यू बोलते हैं। तो इस तरह से हम यहाँ पे देख सकते हैं कि इस तरह से जो पार्टिकल्स हैं वो मूव किए। तो जब हम इस प्लेट को निकाल के जब हम कैलकुलेट करेंगे तो हमारा जो पार्टिकल है जो बेस लाइन पे था पहले, तो जैसे ही जो हमारा सॉल्वेंट है, जो हमारा मोबाइल फेज है, जैसे वो ऊपर की तरफ मूव किया तो ये तो हमारा सॉल्वेंट है जो क्या ऊपर तक गया, और ये उसके साथ जो पार्टिकल है वो यहाँ से लेके यहाँ तक मूव किया, ठीक है। तो जैसे उसकी एफिनिटी थी उसी के हिसाब से उसने मूवमेंट किया, तो सॉल्वेंट तो हमारा ऊपर तक पहुँच रहा है बार बार, ठीक है, नीचे से जाके ऊपर तक पहुँच रहा है जो ऊपर की लाइन है। और जो हमारा जो पार्टिकल है, जो कंपोनेंट है सैंपल का, तो वो हमारा क्या है जो बेस लाइन पे था पहले, वो क्या है अब थोड़ा सा ऊपर चला गया है। तो इससे क्या है हम कैलकुलेट कर सकते हैं, ठीक है। तो जो हमारा वाई है तो ये हमारा क्या है distance travel by solute from the base line. तो पहले जो बेस लाइन पे था हमारा सैंपल का जो कंपोनेंट है वो कहाँ पहुँच गया, थोड़ा सा ऊपर पहुँच गया। तो वाई से हम क्या डिनोट कर रहे हैं कि हमारी जो डिस्टेंस है ये इसने ट्रेवल किया है सॉल्यूट पार्टिकल ने।
इसके अलावा जो एक्स है हमारी, वो हमारी है distance travelled by the solvent from the base line. तो सॉल्वेंट जो हमारा मोबाइल फेज है तो वो भी हमारा बेस लाइन पे था पहले, तो वो भी हमारा क्या है ऊपर तक पहुंच गया, ठीक है। तो इसी को हम बोलते हैं आर एफ यानी रिटार्डेशन फैक्टर। और इसका जो फॉर्मूला होता है वो होता है हमारा R F equal to distance travel by the solute from base line upon distance travelled by the solvent from the base line. तो ये इसका जनरल सा फॉर्मूला होता है आर एफ का, जो आपको याद रखना है। और आर एफ वैल्यू जो होती है वो काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्टर होती है। अगर हमें जो सैंपल का आइडेंटिफिकेशन करना है तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो फैक्टर होता है। चलिए सेकंड आता है हमारा सिलेक्शन ऑफ मोबाइल फेज। तो जो मोबाइल फेज रहता है तो उसका सिलेक्शन भी क्या है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है। और अगर हम चाहते हैं कि हमारा जो सेपरेशन है वो काफ़ी एफिशिएंट तरीके से हो, यानी काफ़ी अच्छे तरीके से उसका सेपरेशन हो सैंपल का, तो उसके लिए हमें क्या है एक मोबाइल फेज की ज़रूरत पड़ती है और बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है। सॉल्वेंट सिस्टम भी हम इसे बोलते हैं मोबाइल फेज को, इसके अलावा हम इसे इल्यूएंट के नाम से भी जानते हैं। तो ये हमारा मोस्ट इंपॉर्टेंट पैरामीटर हो गया। और नेक्स्ट हम बात करते हैं कि जो हमारा सिलेक्शन रहेगा मोबाइल फेज का, तो वो इसके ऊपर बेस रहेगा कि जो हमारा सैंपल है उसकी सॉल्युबिलिटी कैसी है मोबाइल फेज के अंदर, ठीक है। तो अगर वो ज़्यादा सॉल्युबल है या कम सॉल्युबल है तो कैसा है सैंपल हमारे मोबाइल फेज के अंदर, कैसी उसकी सॉल्युबिलिटी है, उसके हिसाब से हम क्या है मोबाइल फेज का जो सिलेक्शन करेंगे। और जो हमारा मोबाइल फेज रहता है उसके अंदर एक मोस्ट इंपॉर्टेंट जो प्रॉपर्टी है उसके अंदर होनी चाहिए कि जो हमारा मोबाइल फेज है तो जो जब वो क्या स्टेशनरी फेज से होकर जब वो गुजरेगा, ऊपर की तरफ जाएगा, जब वो मूव करेगा, तो उसके अंदर ये प्रॉपर्टी होनी चाहिए कि वो भी हमारा क्या है जो स्टेशनरी फेज के जो मॉलिक्यूल्स हैं, यानी जो एडजॉर्प्शन की जिनके अंदर प्रॉपर्टी है, तो मोबाइल फेज भी क्या है उनके साथ क्या है एडजॉर्ब हो पाए, ठीक है। तो ये उसके अंदर प्रॉपर्टी होनी चाहिए। और इसके अलावा अगर हम बात करें नॉर्मल फेज Chromatography की, तो अगर हम क्या करते हैं कि जो मोबाइल फेज है अगर हम उसे नॉन पोलर लेते हैं, और नॉन पोलर जो मोबाइल फेज रहते हैं उसके हम एग्जांपल देखें तो हेक्सेन हो गया हमारा, पेंटेन हो गया, तो अगर हम इनको यूज करते हैं तो जब ये ऊपर की तरफ मूव करेंगे तो जो सैंपल के अंदर जो नॉन पोलर जो कंपाउंड्स प्रेजेंट है तो वो तो क्या है उसके साथ मूव करके ऊपर जाने लगेंगे, लेकिन जो हमारे पोलर जो कंपाउंड्स होंगे वो क्या है हमारी जो बेस लाइन है वहीं की वहीं रहेंगे, वो ऊपर की तरफ मूव नहीं करेंगे। और इसके अलावा हम बात करें कि जो हमारे पोलर सॉल्वेंट होते हैं तो पोलर सॉल्वेंट अगर हम यूज करेंगे तो, तो जो हमारे पोलर कंपाउंड्स होंगे सैंपल के अंदर तो वो क्या है उसके साथ मूव करेंगे। तो आपको बस ये चीज़ ध्यान रखनी है कि अगर हम नॉन पोलर सॉल्वेंट का यूज करते हैं, नॉन पोलर जो मोबाइल फेज का यूज करते हैं, तो उसके साथ वही जो कंपाउंड है वही ऊपर जाएंगे, सैंपल के अंदर जो कंपाउंड प्रेजेंट है तो केवल वही ऊपर जाएंगे जो हमारे नॉन पोलर होंगे। और अगर हम पोलर सॉल्वेंट का यूज करते हैं तो उसके साथ केवल वही कंपाउंड ऊपर जाएंगे, ठीक है, जो हमारे पोलर होंगे नेचर में। तो सबसे अच्छा हमारा सॉल्वेंट सिस्टम वही होगा हमारा कि जो क्या है सारे के सारे जितने भी तरह के कंपाउंड उसके अंदर प्रेजेंट है सैंपल के अंदर, चाहे वो पोलर हो या नॉन पोलर हो, तो वो सबको ऊपर लेके जाए, ठीक है। ऐसा ना हो कि केवल अगर नॉन पोलर है तो वो नॉन पोलर को ही लेके जा रहा है, पोलर को नीचे ही छोड़ रहा है, ठीक है। तो ऐसा नहीं होना चाहिए, जो मोबाइल फेज है वो सबको लेके चलना चाहिए ऊपर की तरफ, चाहे वो पोलर हो या नॉन पोलर हो, ठीक है। और जो आर एफ वैल्यू है सैंपल के अंदर जो कंपाउंड्स होंगे तो उनकी जो आर एफ वैल्यू होनी चाहिए वो होनी चाहिए हमारी जीरो पॉइंट वन फाइव से जीरो पॉइंट एट फाइव के बीच में, ठीक है। तो ये होता है हमारा मोस्ट सूटेबल सॉल्वेंट सिस्टम।
हम बात करें अगर सॉल्वेंट्स की, उसके पोलरिटी इंडेक्स के हिसाब से कि उनकी पोलरिटी इंडेक्स क्या होती है, कौन से सॉल्वेंट की पोलरिटी इंडेक्स क्या होता है, तो उसके बारे में हम बात करें तो सबसे पहला हमारा वाटर आता है जिसका पोलरिटी इंडेक्स नाइन होता है, एसिटिक एसिड का 6.2 होता है, एसीटोनाइट्राइल का 5.8 रहता है, इथेनॉल का 5.2 रहता है, मीथेनॉल आता है 5.1, एथाइल एसीटेट आता है 4.4, क्लोरोफॉर्म आता है 4.1, आइसोप्रोपेनॉल आता है 3.9, टोल्यूइन आता है हमारा 2.4 और उसके अलावा हमारा आता है पेंटेन 0.1 और हेप्टोन आता है हमारा 0.1। तो जैसे जैसे हम देख रहे हैं कि नीचे से अगर हम ऊपर की तरफ जाते हैं तो हमारी जो पोलरिटी है वो लगातार हमारी बढ़ती जा रही है। ऊपर के जो सबसे ऊपर के जो सॉल्वेंट्स हैं हमारे तीन, ठीक है, वो हमारे पोलर सॉल्वेंट्स हैं। जो बीच वाले हमारे जो चार जो सॉल्वेंट्स हैं, ठीक है, वो हमारे मॉडरेट पोलर सॉल्वेंट्स हैं, यानी बीच के हैं, और सबसे नीचे वाले ये जो चार हैं वो हमारे नॉन पोलर सॉल्वेंट्स हैं। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। तो आपने देख लिया कि आपको जो स्टेशनरी फेज है उसका सिलेक्शन कैसे करना है, मोबाइल फेज का भी आपने सिलेक्शन कर लिया। अब हम बात करते हैं प्रिपरेशन ऑफ TLC प्लेट्स। तो हमने क्या है, प्लास्टिक की, एल्यूमिनियम की, हमने कांच की प्लेट ले ली, तो हमें किस तरीके से उन्हें प्रिपेयर करना है। सबसे पहले हम क्या करेंगे कि कुछ एप्लीकेटर्स का यूज करते हैं, ठीक है, जिससे हम क्या करेंगे कि प्लेट के ऊपर हम क्या एक पतली सी क्या एक लेयर बना देंगे स्टेशनरी फेज की, ठीक है। तो हम कुछ एप्लीकेटर्स का यूज करते हैं। इसके अलावा और भी हम क्या है वेरियस मेथड का यूज कर सकते हैं, जैसे पोरिंग, ठीक है, हम उसे डिप भी कर सकते हैं उसे आ, हम स्टेशनरी फेज के अंदर। इसके अलावा हम स्टेशनरी फेज को उसके ऊपर स्प्रे भी कर सकते हैं या फिर हम उसे फैला भी सकते हैं उंगली की हेल्प से, ठीक है। तो इस तरह के मेथड्स का यूज करके हम जो TLC प्लेट्स हैं उसको हम प्रिपेयर करेंगे। अब बात करेंगे सैंपल एप्लीकेशन, तो हमें सैंपल को किस तरीके से उसके ऊपर अप्लाई करना है। तो बेसिकली क्या है, हम कुछ माइक्रो सिरिंज का यूज करते हैं जिससे हम क्या करेंगे, सैंपल को उसके ऊपर जो है पुट करेंगे हम, जो हमने क्या स्टेशनरी फेज उसके ऊपर लगाया है, कोटिंग बनाई है, तो हम क्या करेंगे, छोटी छोटी जो माइक्रो सिरिंज होती हैं उससे हम क्या करेंगे कि उस जो प्लेट है हमारी उसके ऊपर हम जो हमारा सैंपल होगा माइक्रो सिरिंज से हम उसे उसके ऊपर अप्लाई करेंगे। और इसके अलावा हम बात करेंगे कि जो सैंपल है हमारा, अगर हमें उसका सॉल्यूशन बनाना है तो जो हम सॉल्वेंट्स का यूज करेंगे उसके अंदर, तो हमारे क्या नेचर में वॉलेटाइल होने चाहिए और नॉन पोलर होने चाहिए। तो कोशिश करनी है हमें कि जो सॉल्वेंट हमें यूज करने हैं सॉल्यूशन बनाने के लिए सैंपल का, तो वो वॉलेटाइल हो, ठीक है, जो क्या है ऐसा ना हो कि हम उसे रखें और वो क्या हवा में उड़ जाए पेट्रोल की तरह। इसके अलावा वो नॉन पोलर भी होना चाहिए, ठीक है। तो ये चीज़ का आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट हम बात करते हैं डेवलपमेंट टैंक की। तो ये हमारा चैम्बर रहता है, जैसा कि मैंने आपको शुरू में दिखाया था, एक तरह का बीकर रहता है। हम क्या करेंगे कि जो प्लेट है उसे हम असेंडिंग ऑर्डर में रखेंगे, ठीक है, ताकि जो सैंपल है वो हमारा नीचे की तरफ होना चाहिए और जो बाकी का जो एरिया है जो पूरा का पूरा प्लेट का वो ऊपर की तरफ होना चाहिए। और हमें क्या है प्लेट को बस उसके अंदर रख देना है अच्छे तरीके से। उसके अलावा हमें क्या करना है कि जो बॉटम है चैम्बर का उसके अंदर उसे हमें जो एक सॉल्वेंट भरना है जिसे हम मोबाइल फेज बोलते हैं। तो जो प्लेट को हम रखेंगे तो वो क्या है, हम एक दीवार से टिका के रखेंगे उस चैम्बर के अंदर। तो क्या है जो तीन साइड होंगी प्लेट की, तो वो क्या है हमारी जो सॉल्वेंट के कॉन्टैक्ट में रहेंगी और फिर हम क्या करेंगे, ऊपर से जो हमारी जो लिड है हम उसे ऊपर से बंद कर देंगे, यानी चैम्बर को हम ऊपर से बंद भी करना है हमें लिड लगा के, ठीक है। तो इस तरह से हम क्या है डेवलपमेंट टैंक को प्रिपेयर कर सकते हैं। और जो डेवलपमेंट टैंक इस तरह से अगर हम प्रिपेयर करते हैं तो स्पीड ऑफ एनालिसिस एक तो काफ़ी ज़्यादा होगी, यानी काफ़ी तेज़ी से क्या है एनालिसिस कर पाएंगे हम, और काफ़ी ज़्यादा एफिशिएंट भी होगा। तो ये दो चीज़ें क्या है और भी ज़्यादा हमें बेनिफिट मिल जाते हैं। इसके बाद हम बात करते हैं डिटेक्शन ऑफ कंपोनेंट, ठीक है। तो हमें डिटेक्शन कैसे करना है, जो कंपोनेंट है उन्हें हमें कैसे डिटेक्ट करना है कि वो सेपरेट हो गए या नहीं हुए, ठीक है। तो डिटेक्शन के लिए क्या है, हमें सिंपली कुछ नहीं हमें देखना है, हमें तो बस ये चीज़ देखनी है, तो वो चीज़ हमें आंखों से भी दिख जाएगी कि सेपरेट अलग हुए या नहीं हुए जो कंपोनेंट्स हैं। तो आपको बस क्या है, बस उसके ऊपर विजुअली आपको उसे देखना है कि जब क्या है जो नॉर्मली जो हमारा जो सॉल्वेंट है, जो मोबाइल फेज है, जब वो ऊपर की तरफ जाएगा तो जैसे ही जो कंपोनेंट है वो अलग अलग हो जाएंगे, तो वो क्या है अलग अलग तरह के जो कलर के दिखने लगेंगे। यानी अगर तीन तरह के अगर कंपोनेंट उसके अंदर प्रेजेंट है तो वो तीन जो कलर के अलग अलग शो होने लगेंगे, तो विजुअली हम उन्हें देख सकते हैं। और इसके अलावा अगर हमें वो विजुअली नहीं दिख रहे हैं तो हम क्या कर सकते हैं कि उसे यूवी लाइट की हेल्प से हम उसे देख सकते हैं। इसके अलावा हम क्या करेंगे कि जो विजुअलाइजिंग जो एजेंट्स रहते हैं हम उन्हें उनको उसके ऊपर अप्लाई कर देंगे, तो उससे भी क्या है वो विजुअल होने लगेंगे, ठीक है। तो ये हमारे कुछ मेथड रहते हैं विजुअलाइज करने के, हम जो डिटेक्ट कर सकते हैं कि कंपोनेंट हमारे सेपरेट हो गए या नहीं हुए और कौन कौन से जो हमारे कंपोनेंट्स हैं वो इसके अंदर प्रेजेंट हैं। इसके अलावा काफ़ी तरह के हमारे विजुअलाइजिंग रिएजेंट भी जो है प्रेजेंट है हमारे, जिनको हम यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो जिससे हम क्या करते हैं कि अगर वो विजुअलाइज नहीं हो रहे हैं, जो कंपोनेंट उसके ऊपर सेपरेट हुए हैं, तो हम क्या करेंगे रिएजेंट कुछ उसके ऊपर अप्लाई कर देंगे, जिससे क्या है वो दिखने लगेंगे। इसके अलावा हम बात करते हैं एवेल्युएशन ऑफ क्रोमेटोग्राम। तो इसके बाद क्या है जो कंपोनेंट है वो हमारे डिटेक्ट डिटेक्ट तो हो गए, उसके अलावा वो सेपरेट भी हो गए। अब हम क्या करेंगे एवेल्युएशन करेंगे, क्रोमेटोग्राम जो हमारा बन गया है उसे हम एवेल्युएट करेंगे। एवेल्युएट करने के लिए मैंने आपको बताया कि हम क्या है उसमें देखेंगे, आर एफ वैल्यू देखेंगे कि जो सॉल्यूट है हमारा वो कितना ट्रेवल करके ऊपर तक पहुंचा है। इसके अलावा जो सॉल्वेंट है हमारा वो नीचे से ऊपर तक पहुंचा है, बॉटम लाइन से यानी जो बेस लाइन है उससे ऊपर तक पहुंचा है। और हमारे जो सॉल्वेंट या जो सॉल्यूट के जो पार्टिकल्स हैं, जो कंपोनेंट्स हैं, वो नीचे से बेस लाइन से लेके कितने ऊपर तक गए हैं। तो इस तरीके से हम उनका इवैल्यूएशन करेंगे। तो इवैल्यूएशन में हम दोनों तरह का करते हैं, क्वालिटेटिव इवैल्यूएशन करते हैं जिसमें हम रिटार्डेशन फैक्टर को हम जो देखते हैं, ठीक है, और दूसरा हमारा रहता है क्वांटिटेटिव इवैल्यूएशन। तो इससे क्या है हम डायरेक्ट जो डिटर्मिनेशन रहता है जो लेयर का, हम क्या है इससे डायरेक्टली जो है डिटर्मिनेशन कर सकते हैं, ठीक है। तो क्वांटिटेटिव डिटर्मिनेशन में ये होता है, और दोनों तरह का इवैल्यूएशन आप पढ़ लेना, और दोनों सिंपल सी चीज़ है। और नेक्स्ट हम बात करते हैं डिटेक्टिंग एजेंट्स की, जो सबसे लास्ट है हमारा। तो डिटेक्टिंग एजेंट्स में आपको कुछ नहीं देखना है। तो डिटेक्टिंग एजेंट्स में हमारा रहता है कि अगर कोई उसके ऊपर नहीं दिख रहा है, किसी तरह का जो कंपोनेंट है वो अलग हुआ है या कंपाउंड है जो अलग हो गया है, लेकिन वो अगर दिख नहीं रहा है, तो हम क्या करेंगे कुछ एजेंट्स का यूज करते हैं जैसे हम उसके ऊपर अप्लाई कर देते हैं प्लेट के ऊपर, तो हमारे जो कंपोनेंट है वो अलग अलग क्या दिखाई देने लग जाते हैं कि कौन सा कंपोनेंट अलग अलग कलर का है, ठीक है। तो वो सब क्या है विजुअलाइज होने लग जाते हैं। तो वही होते हैं हमारे डिटेक्टिंग एजेंट्स, ठीक है। तो ये क्या करते हैं कलर को क्या है डिटेक्ट कर लेते हैं और उसे क्या है हम आंखों से देख पाते हैं। तो यही होते हैं हमारे एजेंट्स, ठीक है। तो बस आपको थोड़े थोड़े पॉइंट्स हैं जो आपको याद रखने हैं, ज़्यादा डिटेल में आपको समझने की ज़रूरत नहीं है।
चलिए अब हम बात करते हैं आर एफ वैल्यूज़ की। तो ये मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ, फिर से आपको बता देता हूँ। तो आर एफ वैल्यू क्या होती है कि जो हमारा जो सॉल्यूट है, जो हमारा सैंपल के अंदर जो कंपोनेंट था, तो जब उसके अंदर से जब मोबाइल फेज गुजरा तो वो नीचे से लेके कितने ऊपर तक गया, तो ये होती है हमारी सॉल्वेंट के कंपोनेंट की आर एफ वैल्यू, ठीक है। तो इसको आपको ध्यान रखना है। तो आर एफ वैल्यू को हम कैलकुलेट कैसे करते हैं, distance travel by the solute upon distance travel by the solvent. तो इस फॉर्मूले को याद रखना है। तो यही होता है हमारा आर एफ वैल्यूज। एडवांटेज की अब हम बात करते हैं TLC की, तो हमें तो एक तो क्या है, इसमें काफ़ी ज़्यादा इक्विपमेंट्स की ज़रूरत नहीं पड़ती है। दूसरा होता है कि इसमें काफ़ी कम टाइम लगता है सेपरेशन होने में, और इसके अलावा ये काफ़ी ज़्यादा सेंसिटिव भी होता है। कॉस्ट में भी ये थोड़ा सा चीपर रहता है, ज़्यादा कॉस्ट नहीं आती है। इसके अलावा इसमें ज़्यादा किसी इंस्ट्रूमेंटेशन की रिक्वायरमेंट नहीं होती है। डिसएडवांटेज की हम बात करें तो इसमें जो प्लेट की जो लेंथ होती है वो लिमिटेड होती है, तो जो सेपरेशन रहता है तो वो क्या एक सर्टेन लेंथ तक ही हो पाता है, ठीक है। जो हमारा जो कंपोनेंट प्रेजेंट है तो वो एक लेंथ तक ही जा पाएगा, ऐसा नहीं है कि वो उससे ऊपर निकल जाए। जो प्लेट है हमारी, तो जो प्लेट की जो लेंथ होगी उसके हिसाब से क्या है जो सेपरेशन हो पाएगा, ठीक है। तो ये इसका एक डिसएडवांटेज है। इससे क्या है, कभी कभार हम पता नहीं लगा पाएंगे कि जो सेपरेशन है वो अच्छे तरीके से हुआ है या नहीं हुआ है, या फिर जो कंपोनेंट है वो सारे के सारे हम जो है पता लगा पाएंगे। तो ये चीज़ भी क्या इससे थोड़ी सी डिफिकल्ट हो जाती है। इसके अलावा जो सेपरेशन होता है तो इसके लिए हमें एक ओपन सिस्टम की ज़रूरत पड़ती है, तो ये भी इसका एक डिसएडवांटेज है। एप्लीकेशन की हम बात करें तो हम क्या है किसी भी सैंपल की प्योरिटी को इससे चेक कर सकते हैं। इसके अलावा हम बात करें तो एसिड, एल्कोहल और जो प्रोटीन्स रहती हैं तो इस तरह के जो कंपाउंड्स होते हैं इनको भी हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं किसी सैंपल के अंदर। नेक्स्ट हम बात करें तो हम कुछ सैंपल होते हैं उनको हम प्यूरीफाई भी कर सकते हैं, यानी हम प्यूरिफिकेशन प्रोसेस के लिए भी इसका यूज कर सकते हैं। इसके अलावा हम बात करें कि जो हमारी अदर जो सेपरेशन प्रोसेस रहती हैं तो उनको भी हम क्या है इस मेथड से चेक कर सकते हैं। तो ये इसके कुछ एप्लीकेशंस होते हैं। तो काफ़ी लिमिटेड आपको जो चीज़ें इसमें पढ़नी है, बहुत ज़्यादा डिटेल में पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। तो हमारा ये जो चैप्टर है Thin Layer Chromatography, ये यहाँ पे आके फिनिश हो चुका है। जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ें थी वो सारी की सारी मैंने आपको बता दी हैं। और जब भी आप एग्जाम में लिखो इससे रिलेटेड कुछ भी तो डायग्राम आप जरूर बना देना। तो डायग्राम से क्या है बहुत अच्छा इंप्रेशन रहता है, और साथ में जो आपको जो थ्योरी नहीं भी आ रही है तो वो आप डायग्राम की हेल्प से बना के लिख सकते हो। तो ये इसके बेनिफिट होते हैं। तो यहाँ पे आके हमारा जो चैप्टर है वो फिनिश हुआ। इससे रिलेटेड आपको अगर मन में कोई भी आपको डाउट आता है तो आप कमेंट करके ज़रूर पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.